हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल सो दोस्तों जैसे मैंने एक वीडियो भी अप्लेट किया दो तिन दिन पहले रिगार्डिंग डार भी रेकृट्मेंट जिसमें सेंट्रलाइज इंप्लाइमेंट नोटिफिकेशन अलड़ी आ चुका है और करीबं 26,000 से ज्यादा पोस करना चाहता हूं how to fill the form, form भरे कैसे जाएंगे इसमें क्या प्रोसीजर्स है इसको कैसे कैसे आपको step by step follow करना है so that आपको बिना किसी दिक्कर के बिना any issue you will able to submit the form देखे इस पूरे document में वैसे अगर आप go through करें ठीक से तो आपको पूरे procedure आपको प्रोसीजर्स है अविलेबल है page number 2 पे आपको यह दिया गया है कि आप online application भरतकते हैं किसी भी RRB की website के थू जाकर पूरी जो list है जितने भी 21 RRB है उसकी पूरी list अल्रेडी दी हुई है ठीक है paragraph 19 में और वहाँ जाकर आप भरतकते हैं देखे एक चीज और ध्यान देने वाली बात है यहाँ पर यह लिखावा है कि एक candidate को only one application is allowed ठीक है एक candidate एक सदा application अगर भरता है तो उसका जो application है वो डिस्क्वालिफाइट कर दिया जाएगा तो इसलिए आप कोई भी एक RRB select करिए उसमें अपनी एक application भरिए बस इससे दादा मत भरिएगा अब मैं आपको वो process बताता हूँ कि आपको कैसे select करना है पेज नमबर 17 पर जाहिए paragraph 19 यह रहा आपके सामने इसमें आपको पूरी सारी list दी हुई है एमदाबार अलाबार बैंगलो जितने भी हमारे 21 RRB सबकी इसमें से कोई भी select कर लीजे जैसे कि मैंने अलाबार का link select कि मैंने यह copy किया है और मैं आप अल्रीडी copy open करके रखा हुआ हूँ आप लोगों के लिए दिखे यह रहा मैंने इसको open किया है यहां पर पूरा list दी हुई है इसमें दिखे employment के notice वगरा और भी सारे details है वैसे आपको simple करना क्या है जब आप इसका home page open करेंगे जो भी आप यह URL open करेंगे तो आपको यह मिलेगा यहां पर देखे है click here to apply this जब इस पर आप क्लिक करेंगे आपको basically इस तरह का एक web page आ जाएगा और यहां पर पूरे dates दिये हुए है कब से application registration स्टार्ट हुए है और कब तक खतम होगे पांच मा पूरे details दिये हुए है timeline भी दिये हुए है कि कब तक last date है भरने की fees इसके इलावा अगर आप थोड़ा सा नीचे आएंगे यहां पर पूरे steps दिये हुए है करीवन 7-8 steps यहां दिये हुए है एक एक करके पूरे steps दिये हुए है आपको basically करना यह step 1 में जैसे इसमें लिखा ठीक है इसके अंदर जैसे आपका नाम date of birth और एज आपकी कितनी हो गई है residential address father name वगरा और भी जो भी सारे वह बने एक बात ध्यान देने वाली बात यह आप पर अधार कार्ड नंबर भी भरना है लेकिन अधार कार्ड नंबर mandatory नहीं है ठीक है तो कोई जरूरी नहीं है आपका एक registration ID जर्नेट होगा और एक OTP one time password जर्नेट होगा जो कि आपको mobile पर और email पर आजाएगा आप इस form में अल्रेडी आपको एक mobile और email आईडी बना है तो उस particular mobile और email पर आपका detail आजाएगे registration बार में इसी पर ही जब आप continue करेंगे तो आपको वहां पर चालान recipient मिल ज चाते हैं आप online भी फीस payment कर सकते हैं net banking अविलेबल है credit या debit card से आप पूरी फीस payment कर सकते हैं इसके इलावा अगर आप फीस online बना नहीं चाते हैं तो आप basically जो चालान की receipt generate होगी इसी form submit करने के बाद आप उसका print out ले लिए और किसी भी SBI branch में चले जाएए और या फिर post office म महां पर आप जो चलान ले कर जाएंगे उस चलान के थुरू आपकी फीस submit कर लिए कर दी जाएगी ठीक है तो यह last step होगा फीस submission का पस यह ध्यान अगिएगा फीस submit करने की last तारीक भी 15 मार्च ही है ठीक है इससे दर आप skip नहीं कर तकते हैं और अगर SBI और post office चलान देखे यह मेरा suggestion है बागी इसके लावाद दोस्तो प्लीज सस्क्राइब मैं चैनल ठीक है मैं और भी वीडियो पर बनाने वाला हूं कि कैसे आपको तैयारी करनी है कैसे current affair पढ़ना है और भी कौन-कौन सी important books हैं जो आप follow कर सकते हैं इस exam के preparation के लिए मैं वह और भी details बनाऊंगा और भी वीडियो बनाऊंगा तो अगर आप subscribe पर के रिखेंगे मैं चैनल को तो आपको बिना किसी issue के notification मिलते रहेंगे जो भी में detail आपको provide करता जाओंगा अपने चैनल पर जो भी वीडियो upload करता जाओंगा all right so i you know all the best for your preparation for the exam thanks thanks for watching my video